तो हैलो फ्रेंड्स आईए इस वीडियो में भी बात करते हैं एक और पैनी स्टॉक की देट इस ग्लोबल कैपिटल मार्किट्स लिम्टेड दोस्तो अज मार्किट में तो वॉलेटेल्टी है लेकिन इस स्टॉक में फिर अपर सर्टर लग चुका है यह स्टॉक 1.94 परसंट क कहां तक रैली हो सकती है लेकिन दोस्तों नए आयो हुमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें सबसे पहले इससे फंडामेंटल देख लो दोस्तों का मार्किट कैप 41.82 क्रोड के रहुए और इसकी पी मल्टिपल्स अभी भी नेगटिव है मतलब अभी भी कामपनी लॉस में चल रही है और प्राइस टू बॉक रिशो जरूर इसकी सही है 0.87 की है आरवी परसेंटेज भी नेगटिव है मतलब कामपनी अभी जो है लॉस दिखा रही है लेकिन हां इसकी फेर वैल्यू जरूर अब जो है वो सही हो चुकी है मतलब आजकर यह जो स्टॉक है यह अपनी फिर वैल्यू से नीचे ही ट्रेड कर रहा है तो यह एक पॉस्टिव इंडिकेशन है तो आईए आपडेट ले लेते हैं दोस्तों नए आयो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों सबसे पहले इस कामपनी के जो नतीज़े आये थे वो देख लो पहले रेवनु जी जो है वो गिरता दखाई दे रहा है कामपणी के सेल्स बॉलिम गिरते दखाई दे रहे हैं हां मार्जन जरूर इंप्रूब हो गए हैं अब जदी दिसंबर क्वाटर में कामपणी अपने रेवनु को भी रिकवर कर लेती है तो फिर एक अच्छा मोमेंटम इ अब बहुत ही जरूरी हो जाता है दोसो अब इस कामपणी का जदी हम लेटस इंटीमेशन देखें तो कामपणी ने अब एक लेटस इंटीमेशन दी हुई है कामपणी के बॉर्ड ऑफ डिरेक्टर्स की जो मीटिंग है 12 फेबरी को फिक्स कर दी गई है तो 12 सेकेंड 2024 को इ डिसकस दा अन ओडटेड फिनेंशल रिजर्टस तो कामपणी के रिजर्टस जो है वो इस दिन डिकलेएर किये जा सकते हैं तो इसलिए दोसो फ्यूचर की जो प्रफॉर्मेंस ते स्टौक की वो डिपेंड करेगी इसके प्रनेंशल रिजर्टस पे जदी कामपणी के टोटली पॉस्टिब हैं इसलिए इस स्टॉक में जो है वो अपर सरक्ट जो है वो लगा हुआ है तो ट्वैलोग फैबरी की दोसो डेट नोट करना बहुत ही जरूरी है उस दिन इस कामपणी के नतीजे जो है वो आ जाएंगे तो इसलिए जो फ्यूचर इसकी जो प्रकॉर् दिया था और एक स्टॉक सप्लेट भी दिया था यह भी आपको नोट करना है तो कामपणी टू टाइम अपने दिवेशकों को जो है वो बुदाजा देती रहती है अब ज़िए इसकी सिक्स मंत की प्रकॉर्मेंस देके तो 11 परसंट के हिसाब से इसकी ग्रोथ जो है वो दे दखाई दे रहा है तो यह लाइन बन रही है लोगर ट्रेंड लाइन जो है वो इन्क्रीज हो रही है मतलब कामपणी अपने सपोर्ट को इनक्रीज कर रही है तो यह कलीरल इंडिकेशन है दोस्तों के स्टॉक नीचे ज्यादा नहीं गिर रहा है और आने वाले टाइम में ज़िए वार्टर थरी के नंबर्ज भी सभी रह जाता है जो के 12 फेबरी को पेश किये जाएंगे तो फिर इस स्टॉक में बढ़ा दमाखा होगा यह जो स्टॉक है बांट पांट टू के जो रिजिस्ट्रंस लेवल है उसको ब्रेक करता दखाई दे सकता है क्योंकि इसकी जो क्योंकि अब जो क्या होगा मिक्स ट्रेंड आया है कांपणी के नंबर्ज तो मिक्स शो कर रहे है जैसे आपने देखा है रेवनू रेड्यूस हो रहा है जबके इसका जो मार्जन से वो इंप्रूव हो रहे हैं तो अबरॉल अर्णिंग पर नेगटिव इंपक्त है तो करते हूं तो अभी वेट कर लो हां लॉंग पजिशन के लिए इस स्टॉक में अच्छा पैसा जुरूर बन सकता है अच्छी रिकवरी होती ही दिखाई दे सकती है क्योंगे फिर आपको पेशन्स रखना होगा थोड़ा सा इस स्टॉक में थोड़ा सा डिप मिलता है तो उस दोस्तों नए आयो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और बेल एकन का बटन भी दुआ लें ताकि सारे वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें तो थैंक्स के